नमस्कार साथियो टीवी खोलो तो एक ही खबर आती कहीं बादल फट गया और कहीं मूसला धार बारिश से त्राहितार ही मची हुई लेकिन हमारे महोबा में इस्थिती क्या है बिल्कुल जेस्ट उलट यहां इस मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं यह हमारा एथ्यासिक तीरस सागर सरूबर है और उसकी दसा बहुत ज़्यादा खराब है वो पानी की एक एक बूंद के लिए तरस रहा है यह देखिए घाट दिख रहे हैं यह उसके घाट बड़ी बड़ी जालिया है और मिट्टी जमे हुई है पानी बहुत दूर जा चुका है यह पोजीशन यहां है मैं दिखाता हूँ घाट कैसे है और इनकी क्या पोजीशन है अभी यहां पर चंद रोज पहले एथ्यासिक कजली मेला लगाता है जो बुंदेल खंड का सबसे प्राचीन मेला है लेकिन उस प्राचीन मेले के आगमन से पहले धेर सारी तईयारियां की गई थी बड़े बड़े प्रोग्राम करवाई गए थे बॉलीवूड नाइट बॉलीवूड सूफी नाइट और जाने क्या क्या हुआ लेकिन जिस एथ्यासिक तालाब के तट पर ये कारिकरम हुआ था उस तालाब की दुरगती और दसा के बारे में किसी ने ने सोचा कि कैसे ये तालाब भरा जाए कैसे इसकी दसा सुधारी जाए इसके बारे में किसी ने कोई बिचार नहीं किया ना अभी कोई योजना है कि कैसे ये तालाब भरेंगे क्योंकि तालाब का असली सौंदर उसका लबा लब भरा होना है यही उसकी ब्यूटी है लेकिन मामला सा सारा उल्टा है चलिए हम दिखाते हैं आपको कि क्या हकीकत है और क्या पोजीशन है आप देखिए यह देखिए इस तालाब में पानी कितनी दूर जा चुका है बहुत यह चत्ताने जिए मैं खड़ा हूँ यह घाट पर खड़ा हूँ और पानी कितनी दूर है यहां से यह हालात कभ हैं जब भादों का महीना चल रहा है इस समय भादों चल रहा है और भादों का महिना सावन बीत गया, साड़ बीत गया, कोई बारिस नहीं हुई है, माना की बारिस नहीं हुई, लेकिन MP में बारिस हो रही है, आसपास बहुत जगे बारिस हो रही है, इस तालाप को भरने के बारे में परसासन की कोई योजना नही यह देखिए, यह घाट है, कितनी बुरी हालत हो चुकी है, कितनी बड़ी-बड़ी घास हो गाई है, उसके किनारी-किनारी, क्यों-क्यों कि वहाँ पर पानी का बहुत भीशन संकट है, आप यह देखिए, यह घाट में देखिए, गिंते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, सत ए-धर हैं, फिर उसके बाद थोड़ा इस्पेश है, फिर उसके बाद तीन सीधियां और है, ऊपर एक मंदिर है, और यह देखिए, यहां पर आगे van उस himliya हैं, और यह पूरा तालाब दिख रहा है, दूर दूर तक देखिए, यह देखिए, पूरा घाट दिख रहा है क्या position है कितनी खराब position है देखिए इस तालाब की position बहुती खुबसूरत तालाब है ये इसका नाम है कीरत सागर कीरत सागर सरूबर इस तालाब को कीरती वर्मन जो चंदेल राजा थे उन्होंने बनवाया था और ग्यार्मी सताब्दी मैं बनवाया था इसको मतलब करीब आठ सो वर्स पहले लेकिन अब इसकी position क्या है बहुत ज़्यादा खराब है ये देखिए सुवर घूम रहे हैं किनारे किनारे यहां पे लोग सौच करते हैं और गंदगी का आलम मतलब सौच का अड़ा बन चुका है और पूरा देखिए हर जगे गंदगी पटी हुई है ज़वरजश्त गंदगी का अंबार लगा है और जबकि इसका घाट बहुत ही खुब सूरत है बहुत ही दर्शनी है और आगे तक मंदिर और एक मजार सब बना हुआ है बहुत ही खुब सूरत कई मंदिर हैं बीज-बीज में कुछ दुकाने भी लगी हुई है दिख रही है इसमें लिखा हुआ है इस जील का निर्माद चंदेल वंस के राजा ठीर्टी वर्मन द्वारा 1060 से 1190 के मद्ध कराए गया था लगबग 2 किलो मीटर छेतर में विस्तरत जील में प्रसस्त निर्माद सीडियों सहित सब घाटों का निर्माद कराए गया है इस इस्थल जील के समीप 1182 में प्रतिवी राज चुहान और परमाल इस्थानी चंदेल राजा के मद्ध एत्यासिक युद्ध हुआ था इस एत्यासिक युद्ध की इसमृती में कजली उस्थो प्रतिवर्श जील के पूरी बान पर मनाये जाता तो ये इस बार भी हुआ था सब कुछ हुआ लेकिन इस कीरत सागर सरोबर को की हालत कैसे सुदारी जाए इसको कैसे भरा जाए इसके बारे में किसी नहीं सोचा ये नीचे का एक मार्ग है जिससे लोग चलते हैं फिर उपर सीडियां बनी हुई हैं फिर सीडियों से भी लोग उपर जाते हैं फिर बैठते हैं साम हो सुगे बहुत से लोग घूमने आते हैं नगर भामान के लिए अभी भी बहुत आगे लोग हैं यहां देखिए एक आल के दोरान यहां जवर्जस्त जो है संगीत नरत्य का कारक्रम लगातार हुआ और उसको देखने के लिए भारी पवले की हां मौजूद थी अब इसमें इस्टुडेंट बैठ के पढ़ रहे हैं और यह आला की बैठक भी उसी जमाने की है तक करीबन आठ सो बर्स पुरानी जो काफी पहले जीर्ण सीन हो चुकी थी इसका जरूर थोड़ा सा काम किया गया इसका जीर्णो धार के लिए कुछ प्रयास हुआ था आज से 10-20 साल पहले की बात है यह लेकिन अभी कुछ नहीं हो रहा है अब हम आपको दिखा रहे हैं यहां के घाट यह देखिए यह देखि चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा जहां देखिए बियर की बोतल पड़ी हुई है तूटी हुई यहां लोग आते हैं शराप पीते हैं उनके देखिए कितने पाउस पड़े हुए हैं उनका अड़ा बन चुका है यह और गंदगी का अमबार लगा हुआ है देखिए सब यह इसके कीरत सागर के घाट की पोजिशन वर्तमान हालात देखिए कितने खराब हैं यह देखिए अंदर के जाने के लिए पकडंडी भी बन गई है इस पकडंडी से पता चलता है कि वर्सों से यह इस तालाब में पानी नहीं था इस घाटों पर पानी नहीं था और यह हालात आज के नहीं हैं यह वर्सों पुरानी देखिए कितनी पन्नी पॉलिथीन सबगंदगी पटी पड़ी है यह कीरत सागर का तठ है और यहां भी देखिए दो स्टूडेंट बैठे हैं पढ़ रहे हैं और बाकी सामने एक खुबसूत मंदिर आगे हम आपको दिखाते हैं यह गात और अगे का हिस्सा यह घाट और है यह देखिए आगे इस घाट को देख लिए इस घाट की पॉजीशन भी सारे इधर की पत्थर उकड़े हुए है बहुत खराब पोजिशन है और अभी यहाँ मेला हुआ था कजली उस्सो मनाए गया था इसमें कजली का बिसर्जन भी होता है जिसे कहते जवारे का बिसर्जन यहीं पर किया जाता है इसी तालाप पर किस तरह से लोगों ने किया होग सोचने वाली बात है लेकिन घाट बहुत खूशूरत थे पर आज भारी दरगति के सिकार है कहीं कोई पूचने वाला नहीं यह देखिया आगे हम दिखाते हैं आपको यहां की दुरदशा देखिये ये हमारे कीरस सागर, एथ्यासिक कीरस सागर का हाल है इसी एथ्यासिक कीरस सागर की तट पर सन 1182 में दिल्ली नरेश प्रत्वीराज चोहान से हमारे जो महोबा के चंदेल राजा परमार थे उनसे लड़ाई हुई थी और हमारे जो वीर आलाउगल थे उन्होंने उनको धूल चटाई थी, हार का मुझ देखना पड़ा था उनको मतलब ये कीरस सागर जो है हमारा ये यहां महोबा के वीर योद्धाओं की वीरता का प्रतीख है और इसके थ्यास में समाया हुआ है यहां के लोगों की वीरताओं के किस्षे तरह तरह के चर्चे, तरह तरह के किस्षे यहां के मसूर है और इस कीरस सागर के बारे में ये भी कहा जाता है कि इसमें पारस मनी है पारस पत्थर इस कीरस सागर में फेक दिया गया था चंदेल राजा परमाल ने क्योंकि प्रत्वी राज चोहान उसे लेना चाहता था पारस पत्थर क्या होता है आप न जानते हो तुम्हें बताऊं पारस पत्थर वो होता है जिसमें लोहे को टच करते ही वो सोने में तब्दील हो जाता है तो वो पत्थर पारस पत्थर या पारस मणी हमारे चंदेल राजाओं के पास थी और वो उन्होंने प्रत्वी राज चोहान के डर से इसमें फिकवा दी थी लेकिन बाद में उस पारस पत्थर का कोई पता नहीं चल पाया कुछ भी नहीं मालुम चला और वो इसी में समाहित हो गई समा गई और यह बात तभी की है 1882 के आसपास उसी समय की बात है तो यह अध्यासिक कीरत सागर आज कितनी बुरी दुरगती से कितने बुरे दौर से गुजर रहा है इसकी कितनी बुरी दुरगती है इसको देखके स् गाट बहुत लंबा है इस गाट की लंबाई अगर इसके तट की देखी जाए तो एक किलोमीटर से डेल किलोमीटर की बीच में है और यह सामने पहाड दिख रहा है इसके उपर आला उदल के जो सैन्न गुरू थे ताला सैयत उनकी मजार है उसकी भी हालत बहुत अच्छी नह हमारा आज अपनी दुर्दशा पर आंसू बहा रहा है हमारा तीरस सागर आंसू बहा रहा है सासन प्रसासन ने इसकी इसको भरने के बारे में कुछ नहीं सोचा हमें याद है अगर अगर पुराने वक्त पर गौर करें तो सन 2016 में इस तालाब की खुदाई हुई थी और पारिस हुई थी और ये कीरस सागर पूरा भर गया था उपर तक भर गया था तब ऐसा लग रहा था कि कहीं पर यह फट न जाए इसलिए उस वर्स कजली मेले को आयजित कर ना करने कभी प्रसासन ने फैसला लिया था और उसका एनाउंसमेंट भी हुआ था ताकि कोई दु मतलब छे वर्स हो चुके हैं बारिस नहीं हुई है इस छेतर में बहुत कम बारिस हुई है और छे वर्सों से हमारे इस सरोबर की ऐसी ही दुरदसा है लेकिन प्रसासन इस बारे में कुछ भी नहीं सोच रहा है ये कैसे भरा जाए तालाबों की सुंदरता उसके पानी से है अगर ये पानी से लबाला भर जाएगा, तो ये कितना खुबसूरत लगेगा, फिर देखने की बात होती है, और इस तालाब की सान तभी दिखाई देगी, और ये इसका एरिया बहुत लंबा था, ये चांदुचंदपुरा गाउं पढ़ते हैं आगे, वहां तक था पहले, दो किलो मीटर कहा गया है, उसमें लिखा हुआ है, तो ये लेकर धीरे धीरे सब इंक्रोचमेंट भी हो गया, चारो तरफ इंक्रोचमेंट हो गया, ये जो हमने आपको पहाडी दिखा रहे हैं सामने, इसको कहते हैं धुबनी पहाडिया, उधर देखिए कितने मकान बन इन मकानों को कई मर्तवा प्रसासन ने हटवाने की जरूर कोसिस की, लेकिन फिर प्रसासन सक्त नहीं रहा, धीला रहा, उसकी बैसे ये फिर वैसे ही हो गया. कुछ प्रबुद्ध नागरिकों की राय है कि अगर इसके पूरे जो जिस तरह से ये घाट यहां बना हुआ है, अगर इसको पूरा घाट आगे तक चारो और बना दिया जाए, तो बहुत ही खूपसूरती निकल आएगी, बहुत खूपसूरत लएगा ये, और फिर इसको भर करने का प्रबंद किया जाए, उर्मिल डैम से इसमें पहले पानी आया करता था, लेकिन उर्मिल डैम में खुदी पानी कम है, वहां पे मद्प्रदेश सरकार ने उर्मिल डैम के पहले 12-14 चेक डैम बनवा दिये हैं, वो भरते हैं और उसके बाद उर्मिल डैम में पानी आ आता है फिर वहां से कीरश सागर में आता है तो यह जो प्रवंद था पुराना वो प्रवंद अब पूरी तरह से बरबाद हो चुका है प्रसासन को इस तालाब को भरने के लिए दूसरे विकल तलासने चाहिए जैसे लेचूरा बांध से इसको जोड़ना चाहिए एक में गंगे परियोजना के तहत है और यहां इसको भरा जा सकता है अर्जुन बांध जो बन गया हमारा उतसे भी भरा जा सकता है अर्जुन सहाई परियोजना से इसको भरा जा सकता है लेकिन प्रसासन इसके बारे में कुछ भी नहीं सोच रहा है कि एक साथ ही यहां मिल गए इन से पूछते हैं इसके बारे में कीRP सागर के बारे में क्या नामसे और आपका लगर यह किरत सागर आप अभी घुमने आए हैं घुमने आए शूबे स्वाम के लिए आते हैं घुमने अच्छा भादों को महिना चल रहा है और किरत सागर पानी के लिए तरस रहा है क्या कहेंगे अप पार्शा को सब्सा है पानी पांच something बर्शा प्रसासन इसके बारे में कुछ बिवस्ता नहीं कर रहा है, अगर करता तो यह पानी से भर जाता तो कितना अच्छा लगता, बिलकुल, बेटे क्या नाम है आपका, अच्छा, तो आप यहां पढ़ाई कर रहे हैं क्या, अच्छा, तो यहीं की रसागर में जो बच्चे बैठ प्रसासन अभी कजली का मेला हो गया इतना बड़ा, लेकिन तब भी जो है की रसागर पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है, इसको पानी से भरने की बिवस्ता की जाने चाहिए, मतलब पानी भी बासने का संभावना कम हो रही, बिलकुल, सूखा पढ़ जाएगा, लगता है फिर पढ़ जाएगा, मैं यहां कीरसागर पर पढ़ने आता हूं रोज, हम कंपिटीशन की तैयारी कर रहे हैं, और हमें यहां पर हो गया, एक महीनी से जादा हो गया, और कीरसागर में इतनी बुरी हालत है, ना यहां कोई पिरसासन, कोई साप सुतरा, ना कोई स अंदर लगेगा, और कीरसागर में पानी को लाने की बिवस्ता नहीं की जा रही है, कि बांदों से टंकियों के पाइपों से कीरसागर को अगर भारा जाए तो और वो सुन्दर लगेगा, और यहां पर बढ़िया साप सफाई होनी चाहिए, यहां ऐसा कुछ वो नहीं है, यहां की कुछ सासन यहां पर कुछ देखरे कर रहा है, यहां पर गंदगी पड़ी है, अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं कि लैचूरा बांद जो है बहुत भरा हुआ है, अगर वहां से पाइपलाइन डाल दी जा है तो हमाई ताला भर जाएंगे? हाँ लेचूरबांद में बहुत पानी है अगर पाइप लांड डर जाए तो कीरस सागर भर जाएगा तो और सुन्दर लगेगा और भब सुन्दर लगेगा फिर यहां परटक आएंगे देखने घूमने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं और इस हालत देखते हैं स कीरस सागर की तो उनका भी मण घर जाता है कोई परसासन कोई पानी की सब्दें ही निकर रहा है यहां पर अगर लैचूरबांध से अगर यहां पर पाइप लेंड अरवा दी जाए तो यह कीरस सागर अच्छा भारा लगए और सुन्दर लगेगा और यहां पर पाल टक ऽो गूमने आएंगे तो उन्हें भी बहुत संदर लएगा और वो यहां की बहुत चार्चा दूसरी जगाए भी करेंगे कि महुवजिला का कीरत सागर इतना बैस्ट यह इतना अच्छा लग रहा है कि वहां के दूसरों को पिरचार करें तो वो भी यहां किसों अंदर देखने आएंगे यहां पर ऐसा कुछ है मारा साब यह जो कीरत सागर है इसकी पानी नहीं है भादों के महीने में इसकी इतनी बुरी हालत है और क्या कहेंगे आप मैं इस विसे में अपने बच्पन से बतलाना जाए बताईए जब मैं छोटी उम्रका था लगभग 13-14 साल से पर कोई भी वर्स ऐसा नहीं होता था कीरत सागर फूरी तरह भार है ना और हम लोग उस समय तैरते थे और ये इस्थिती काफी समय तक रही इसके बाद धीरे धीरे जब सन 78 या 80 के लगभग ये कीरत सागर फूट गया और दुबारा निर्मान होगा इसका इसके बाद इसका अपने आप नामालूम क्यों वर्सा की कमी से अथवा और प्राक्रितिक प्रकोप से वर्सा कम होने लगी पानी के आने के साधन इसके बंद हो गए कई जगह से मकान निर्मान अतिक कमान वगएरा से यहां यह पानी नहीं आ पा रहा है यहां वर्सा भी अब इसनी कम होने लगी है कि जिससे तीरत सागर नहीं भर पा रहा है अच्छा लोग कहरें कि लेचूरबांध भरा हुआ है अगर नमामी गंगे परियोजना के तहट इसमें पाइपलाइन डालके इसको भरा जा सकता है अभी यह जो अर्जुन डेम से जो नहीं अर्जुन साहय परियोजना उससे अगर पाइपलाइन इस तरह पड़ जाए जी तो कीरत सागर अथ्वा मदन सागर जो कबरई डेम में पानी आया है इसी बड़ी नहर का तो उस से अगर एक लिफ्ट परियोजना अगर बना दी जाए तो वह आके मदन सागर में आ सकती है ओ मदन सागर से की रशागर पूरी करेंगा लेकिन परसासन इसके बारे में सोच है तब ना हाँ लेकिन वह सोची नहीं रहा है सोच नहीं रहा क्योंकि तालाबों का सूंदर है तो यही है कि पानी उसका, यह बैठके कही हुई, महोबा मैं भी बैठके हुई, पानी के संब्द में, लेकर उसमें चारे नहीं को रहा है, सही कह रहे हैं, मुझे,